हेलो फ्रेंड्स आप सबको स्वागत है मेरी यूट्यूब चैनल वाउ इंडिया वाउ में आज हम आपको लेकर आए हैं उत्तर परदेश के साहरंपुर जिले के बहुत ही खास मंदिर जिसका नाम है फुतेश्वर महातेव मंदिर यह मंदिर साहरंपुर में धोबी घाट के पास इस्तित है आप भक्तों की भीड देखकर ही अंदाजा लगा सकते हैं कि मंदिर की मान्यता बहुत है यह मंदिर 22 बिगे में बना हुआ है कहा जाता है कि मंदिर का इतिहास बहुत पुराना है यह मंदिर सत्रिविश अताब्दी में पराठो द्वारा बनाया गया था जब भूग रव से यह शिवलिंग परकट हुआ था तो मराठों ने इस मंदिर की इस्तापना की थी 425 साल पुराना यह मंदिर भक्तों की सभी मनो कामना पून करता है कहते हैं भगवान भोले नाथ यहां पर सुवम विराजमान है इस मंदिर के बारे में कहा जाता है अगर आप अपनी कोई मनो कामना पून कराना चाते हैं या आपकी कोई ऐसी मनो कामना है जो पून नहीं हो रही है तो इस मंदिर में 40 दिन तक लगातार दिया जलाने से आपकी मनो कामना पून हो जाती है क्योंकि भगवान भोले नात का यह मंदिर भक्तों की सभी मनोकामना पूर्ण करता है इसलिए सभी भक्त बहुत दूर-दूर से इस मंदिर के दर्शन को आते हैं 22 बिगे के इस मंदिर परिसर्थ में दो मंदिर ही राजबाना एक भगवान भोले नात की का पुतेश्वन पहादेप मंदिर जो 425 साल पुराना है और एक राम मंदिर जो अभी कुछी साल पहले बनाया गया है भगवान भोले बापा पर लोगों की इतनी आस्ता है कि कई कई घंटे लाइन में लगने के बाद भी किसी को ठकान का अनुभव नहीं होता बात एक चल के लोटे से परिशन होने वाले हमारे भोले बापा सभी भक्तों की मनुकावना जरूर पूरी करते हैं हम भी कई घंटे लाइन में लगे रहे मंदिर की सुन्दरता को देखते रहे फिर हमें जाकर भगवान भोले बापा के दर्शन हुए भगवान भोले बापा के दर्शन करके मन को एक असीम आनन प्राप्त हुआ हम पहुँच चुके हैं आप भी करिए हमारे साथ भगवान भोले बापा के दर्शन फ्रेंड्स मैं आशा करती हूँ मेरे द्वारा दी गई आपको जानकारी अच्छी लगी होगी प्लीज लाइक शेर एंड सब्सक्राइब आवर चैनल वाओ इंडिया वाओ मिलते हैं आपको अपनी अगली ऐसे ही कुछ रोचक जानकारी के साथ प्लूपली बापा कुछ जानकारी के साथ